Naagin 5 में Hina Khan को देखने की डिमांड कर रहे हैं फैंस, वायरल हुई यह फोटो। एक दिन पहले naagin 5 की एक तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी और इस सीरियल के नए सीजन में मुख्य भूमिका के लिए Dipika Kakar से संपर्क करने की बात सामने आई थी। हालांकि सीरियल के प्रोडक्शन हाउस बालाजी टेलीफिल्म या शो की निर्माता EktaKapoor ने आधिकारिक तौर पर इस संबंध में कुछ भी पुष्ट नहीं किया है। फोटो को पहली बार इंस्टाग्राम हैंडल पर शेयर किया गया था और फिर ये सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। बता दें कि तस्वीर के वायरल होते ही टीवी एक्ट्रेस Hina Khan के फैंस सक्रिय हो गए और naagin 5 में मुख्य भूमिका के लिए Hina Khan को लीड रोल दिए जाने के समर्थन में एक मुहिम सी चला दी है। फैंस ने naagin 5 के निर्माताओं से अनुरोध किया है कि वे अपने नए सीजन में लीड रोल Hina Khan को ही दें। एक यूजर ने कमेंट किया, केवल Hina Khan ही नागिन के रूप में इस शो को दूसरे लेवल पर ले जा सकती हैं। इसके अलावा एक अन्य यूजर ने लिखा, Hina Khan बेस्ट लीड हैं। मीडिया रिपोर्टर्स की माने तो दीपिका को EktaKapoor के naagin 5 के लिए संपर्क किया गया था। बता दें कि EktaKapoor ने हाल ही में अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से ये बात शेयर की थी कि नागिन सीजन 4 खत्म होने वाला है और उनका शानदार 4 एपिसोड्स का फिनाले होगा। साथ ही सुपरनैचुरल थ्रिलर निर्माता ने ये भी कहा है कि वे जल्द ही naagin 5 का निर्माण शुरू करेंगे। मीडिया रिपोर्टर्स का दावा है कि एकता लंबे समय से दीपिका के साथ काम करने को उत्सुक थी। अब यह देखा जाना बाकी है कि बिग बॉस 12 की विजेता दीपिका इस सीरियल के लिए हाँ करती हैं या नहीं। बता दें कि नागिन 4 में निया शर्मा, रश्मि देसाई, अनीता हसनंदानी और विजेंद्र कुमेरिया लीड रोल में रहे थे। अपने इंस्टाग्राम पर पोस्ट किए गए एक वीडियो में एकता ने उन सभी को अपने शो का हिस्सा बनाने के लिए धन्यवाद दिया और साझा किया कि वह उनके साथ कुछ खास करने के लिए वापस आएंगी। उन्होंने अपने दर्शकों को यह आश्वासन भी दिया कि उन्होंने naagin 5 की पटकथा पर बहुत मेहनत की है। तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे ही वीडियोस के लिए SUBSCRIBE कीजिए।